बॉलिवूड इंडस्ट्री एक ऐसा समंदर है जहां हर दिन नए और पुराने कलाकार स्ट्रगल करते रहते हैं हालगी किसी का कोई गौड फादर है तो उसके लिए सब आसान हो जाता है खैर कुछ कलाकार स्ट्रगल करते हुए कामयाब हो जाते हैं तो कुछ उनी गलियू में खोकर रह जाते हैं तो आज हम आपको टीवी के ऐसे ही कलाकार के बारें बताने जा रहे हैं जो छोटे परते पर राज करता है आज के समय इसकी कमाई कई नामी एक्टर एक्ट्रिसेस से भी कहीं जादा है लिकिन एक ऐसा समय था जब इस एक्टर को इंडस्ट्री में रहते हुए हर दिन मुश्किलों का सामना करना पड़ता था और उस एक्टर का नाम मशूर कॉमेडियन कपिल शर्मा है तो आईए आपको इस वीडियो के जरिये बताते हैं कि कैसे एक समय पर कपिल शर्मा बिलकुल कंगाली के कागार पर थे स्वागेत आप सभी का निजरूम पोस्ट में मैं आपके साथ कुना तो सबसे पहले आपको बताए तीन सो करोड की नेट वर्थ के साथ कपिल शर्मा टेलिविजन के सबसे अमीर कलाकार बन चुके हैं उन्होंने पिछले साल सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली टीवी एक्ट्रेस रुपाली गाउंगली को भी पीछे छोड़ दिया है लेकिन अपनी सफ़ता के बावजूद एक ऐसा समय भी आया जब कपिल दिवालिया हो गए थे हाली में एक पॉड़कास्ट के दोरान कपिल ने मुंबई में अपने शंघर्ष का और स्कारडम की ओर अपने कदम बढ़ाने के बारे में खुल कर बात की अपने शुरुवाती दिनों को याद करते हुए उनने बताया कि कैसे वो सिर्फ 1200 रुपे लेकर मुंबई आये थे और कई बार तो उन्हें दिन में एक बार का खाना भी नहीं मिलता था इसके बाद कपिल ने बताया कि कैसे दो फिल्मे बनाने की कोशिश में उनका बैंक बैलेंस पूरी तरह से खतब हो गया था और उनके बैंक अकाउंट में एक भी रुपे नहीं थे कपिल शर्मा ने कहा मेरा दिमाग खराब हो गया था मैंने दो फिल्में बना दी, मेरे पास बहुत सारा पैसा था और मैंने सोचा कि मैं इससे एक प्रडूसर बन सकता हूँ लेकिन प्रडूसर बनना सिर्फ पैसों से जादा है, इसके लिए एक खास mentality और training के जरूत होती है मैंने बहुत सारा पैसा बरबाद कर दिया और मेरा बैंक बैलेंस जीरो हो गया आपको बता दे कि कपिल ने 2015 में किस-किस को प्यार करू फिल्म से अपना बॉलिवुड में टेबू किया था और उने 2017 में फिल्म फिरंगी का निर्मान किया जिसमें कपिल और इशिदा दत्ता ने मुख्य भूनिका निबाई थी वही कपिल आगे बताते हैं कि उस वक्त वो डिप्रेसिन में चले गए थी और तब इस बुरे वक्त से उनकी पत्नी गिन्नी ने उन्हें बाहर निकाला था तो ये थे टीवी के पॉबलर स्टार कलाकार कपिल शर्मा जिनों ने अपने जीवन में कई पढ़ावों को पार किया और आज अपनी यहाँ पर एक नई प्यक्चान बनाई है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही और जानकारियों के लिए देखते रहिए